समुच्चयों का वेन आरेख या फिर वेन डायग्राम ऑफ सेट्स। तो जो वेन आरेख होता है यह किसी समुच्चय का चित्रात्मक प्रतिरूपण है। उदाहरण के तौर पर यदि हम एक समुच्चय ले लें A equal to one three five and seven और इसे हमें वेन डायग्राम में दिखाना हो तो सबसे पहले हम एक समष्टि समुच्चय या यूनिवर्सल सेट का निर्माण करेंगे, जिसे कि आयताकार रूप में हम लिखते हैं। इसे हम आयताकार चित्र बनाते हैं और इसके अंदर हम यू लिखते हैं। तो ये यूनिवर्सल सेट है। उसके अंदर एक सेट है ए, तो मान लेते हैं कि ये एक सेट है ए और इसमें अवयव है एक, तीन, पाँच और सात। तो ये इस समुच्चय ए का वेन डायग्राम है। चलिए इस पर एक प्रश्न लेकर के चलते हैं। U equal to one two three four five six और सेवन, ये एक यूनिवर्सल सेट या फिर समष्टि समुच्चय दिया गया है और इसके उपसमुच्चय एक दिया गया है A equal to one three five seven. इसका हमें वेन डायग्राम बनाना है या फिर वेन आरेख खींचना है। तो देखिए, पहले तो हम एक समष्टि समुच्चय या यूनिवर्सल सेट बना लेते हैं, ये है यू। अब इसके अंदर में एक अब इसके अंदर में एक सेट है ए जिसमें एक, तीन, पाँच और सात है। तो चलिए एक अवयव बना लेते हैं। तो चलिए एक सेट बना लेते हैं ए, इसमें अवयव है एक, तीन, पाँच, सात। इस समुच्चय के अंदर में कहीं पर भी अवयव हो सकता है। तो ये एक, तीन, पाँच और सात तो हो चुका है। अब बच क्या गया है, वो है दो, फिर इसके बाद है चार, इसके बाद है छः। तो इस तरीके से ये जो दिया गया प्रश्न था इसका एक वेन डायग्राम है जहाँ पर यू यूनिवर्सल सेट है, इसके अंदर ही ये सारे अवयव उपस्थित हैं और इसके अंदर में एक समुच्चय है ए जिसमें एक, तीन, पाँच और सात ये चार अवयव उपलब्ध हैं। ऑपरेशन ऑन सेट्स, तो इसमें जो पहला संक्रिया है यह है समुच्चयों का संघ। या फिर यूनियन ऑफ सेट्स।
देखिए, सबसे पहले हम एक समष्टि समुच्चय बना लेते हैं। मान लेते हैं कि ये U है और इसमें एक समुच्चय है A और इसमें एक और समुच्चय है B। तो समुच्चयों का यूनियन या संघ, A और B दो समुच्चय हैं, लेकिन यहाँ पर ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो समुच्चयों का जो संघ होगा उसे हम कुछ इस तरीके से प्रदर्शित करेंगे। ये A है, ये B है, तो A union B, A union B जो होगा, A और B दोनों समुच्चयों को मिला देने के बाद में जो एक बड़ा समुच्चय मिलेगा वही है A union B। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि A union B ऐसे अवयवों का समुच्चय है जहां पर x या तो A में बिलोंग करता है या तो B में बिलोंग करता है। देखिए, अगर अवयव यहां पर है तो ये सेट A में उपस्थित है, अगर अवयव यहां पर है तो वो सेट B में उपस्थित है, और अगर अवयव यहां पर है तो वो सेट A में भी है और सेट B में भी है। तो यहाँ पर और या का इस्तेमाल किया गया है। तो A union B में ऐसे अवयव हैं जो कि या तो A में है या तो B में है। तो यह इसकी परिभाषा हो गई। इसमें दो गुणधर्म और आएंगे। यदि x जो है वो A union B में शामिल है, इसका उपयोग हम आगे प्रमेयों को सिद्ध करने के लिए करेंगे। तो देखिए, यदि x A union B का अवयव है तो इससे हमें क्या मिलेगा कि x जो है या तो A में बिलोंग करेगा या तो B में बिलोंग करेगा। और यदि x जो है वो A union B में बिलोंग नहीं करता है तो ना तो वो A में बिलोंग करेगा और ना ही वह B में बिलोंग करेगा। देखिए, यहाँ पर एक अवयव को लेकर के चलते हैं, मान लेते हैं कि ये x है। यदि x ना तो A में है ना तो B में है, अगर ये A union B में नहीं है तो इसका मतलब ये है कि ना तो वो A में है और ना तो वो B में है। तो ये जो दो महत्वपूर्ण रिजल्ट्स हमें मिल रहे हैं इसका की उपयोग हम आगे करेंगे। अब इसके पहले हमने उपसमुच्चय पढ़ लिया है, तो आप ये देख पा रहे हैं कि A union B जो है ये कंप्लीट शेडेड एरिया है। तो यहाँ से लेकर ये यहाँ तक ये ए है। तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि ए जो है ये उपसमुच्चय है ए यूनियन बी का। इसी तरीके से ये ए यूनियन बी में ये सेट बी जो है यह भी उपस्थित है। तो इसे हम लिख सकते हैं B is a subset of A union B. समुच्चयों का संघ या यूनियन ऑफ सेट्स को ए यूनियन बी या ए संघ बी ऐसा पढ़ा जाता है। और यहाँ पर ये यूनिवर्सल सेट है, ये कैपिटल यू से इसको प्रदर्शित किया जाता है और यहाँ पर जो चिन्ह है ये संघ का, ये इस तरीके से होता है। तो दोनों में काफ़ी अंतर है, ये कैपिटल यू है और ये इसे ए कप बी ऐसा भी पढ़ा जाता है, ए कप बी। तो इससे संबंधित कुछ प्रश्न देखते हैं। समुच्चयों के संघ के नियम, Laws of union of sets. तो आप लोगों ने समुच्चयों का संघ कैसे लिखा जाता है या फिर समुच्चय के संघ में कौन-कौन से अवयव शामिल होते हैं, ये आपने देखा है। तो इससे संबंधित कुछ नियम हैं जिसे हम देखेंगे और उसका भी और उसका प्रूफ भी देखेंगे। यदि ए बी सी दिए गए समुच्चय हो तो पहला नियम है वर्ग सम नियम या फिर आइडेम्पोटेंट लॉ। इसमें यह कहा जाता है कि ए यूनियन ए जो होगा ये सेट ए के बराबर होगा। तो इसे हम सिद्ध करते हैं। दो समुच्चय को कभी भी बराबर सिद्ध करना हो तो हमें पहले को दूसरे का उपसमुच्चय और फिर दूसरे को पहले का उपसमुच्चय अगर दर्शा दे तो यह सिद्ध हो जाएगा कि दोनों समुच्चय समान समुच्चय हैं। तो मान लेंगे कि एक अवयव है x जो कि A union A का अवयव है और फिर उसे हम दर्शाएंगे कि वह A का भी अवयव है। इससे हमें एक समीकरण मिलेगा। फिर दूसरी स्थिति में हम ये लेकर के चलेंगे कि x जो है वो A का अवयव है, उससे हम दर्शाएंगे कि वह A union A का अवयव है। इससे हमें दूसरा समीकरण मिलेगा और दोनों समीकरण से हम कंक्लूजन पर पहुंच जाएंगे कि A union A equal to A होगा। चलिए तो लिखते हैं, मान लीजिए x A union A का अवयव है, तब हम लिखेंगे कि x belongs to A union A। यदि कोई अवयव A union A में बिलोंग करता है तो या तो A में बिलोंग करेगा या तो A में बिलोंग करेगा। आपने ये पढ़ा है कि यदि कोई अवयव A union B में शामिल है तो इसका मतलब ये है कि x या तो A में बिलोंग करता है या x जो है वो दूसरे सेट B पर बिलोंग करता है। चूंकि यहाँ पर दोनों सेट A है तो इस तरीके से ये जो कंक्लूजन होगा उसके लिए हम लिखेंगे x belongs to A या फिर x belongs to A। चूंकि ये दोनों सेम है तो इस कंक्लूजन पर हम पहुंच सकते हैं कि x belongs to A होगा। अब चूंकि x belongs to A यहां पर हम पहुंच चुके हैं तो इससे हम ये कंक्लूजन पर आ सकते हैं, तो इससे हम इस कंक्लूजन पर आ सकते हैं कि A union A is a subset of A। यहाँ पर हमने एक अवयव इस लेफ्ट हैंड साइड में जो सेट है उसके एक अवयव लेकर के चले थे और हमने दिखा दिया कि यह दूसरे set A, right hand side में जो दूसरा सेट है A, उसका एक सबसेट है। इसे हम समीकरण एक नाम दे देते हैं। पुनः हम ये मान करके चलेंगे कि x जो है ये सेट A का एक अवयव है, तो इससे हम लिख सकते हैं x belongs to A या x belongs to A। यदि कोई अवयव A में बिलोंग करता है तो हम उसे लिख देंगे x belongs to A या फिर x belongs to A। तो इससे और कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि x जो है वो A union A में शामिल होगा या फिर x जो है वो A union A का एक अवयव होगा। और इससे हम एक और कंक्लूजन पर पहुंच पहुंच सकते हैं। इससे हम इस कंक्लूजन पर पहुंचेंगे कि ये जो A है ये सबसेट होता है A union A का। तो ये एक और दो, ये दोनों संबंधों से या समीकरण एक व दो से हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि A union A equal to A होगा और यही है वर्गसम नियम या फिर आइडेम्पोटेंट लॉ। दूसरा नियम है क्रम विनिमय नियम या फिर कम्यूटेटिव लॉ। इसमें यह होता है कि A union B जो होता है ये B union A के बराबर होता है। यह क्रम विनिमय नियम है। तो इसे हम सिद्ध करेंगे। सिद्ध करने के लिए फिर हम यही करेंगे कि एक अवयव ले लेंगे जो कि A union B में शामिल है या A union B का एक अवयव है, और फिर उससे हम दिखाएँगे कि वो बी यूनियन ए का भी एक अवयव है। इससे पहली स्थिति बनेगी। फिर दूसरे में हम एक अवयव लेंगे जो कि बी यूनियन ए में शामिल है या अवयव है बी यूनियन ए का, और उसके हल करते हुए हम पहुँच जाएँगे कि वह अवयव ए यूनियन बी का एक अवयव है। तो इस तरीके से पहले और दूसरी स्थिति से हम यह सिद्ध कर पाएँगे, जैसा कि हमने पहले वाले प्रूफ में देखा था। तो लिखेंगे, माना x A union B का एक अवयव है। तो लिखेंगे x belongs to A union B। जब भी x belongs to A union B होगा तो इसका मतलब यह है कि x या तो a में बिलोंग करेगा या तो वह b में बिलोंग करेगा। अब इन दोनों का अगर हम ऑर्डर चेंज कर दें तो हम क्या लिख सकते हैं, x belongs to B या फिर x belongs to A। इससे इस निष्कर्ष पर पहुँच सकते हैं कि x belongs to B union A। देखिए, जब x belongs to A union B था तब या तो वो A में शामिल होगा या तो B में शामिल होगा। इसको हमने रिवर्स कर दिया तो यहाँ से हमें मिल गया x belongs to B union A। और इससे यह कंक्लूजन निकलेगा कि A union B जो है ये सबसेट है B union A का। हमने A union B का एक अवयव लिया था और हमें वो मिला कि वो B union A का भी एक अवयव है। तो इस तरीके से A union B is a subset of B union A, इसे हम समीकरण एक नाम देते हैं। अब फिर पुनः हम ये मान करके चलेंगे कि x जो है वो B union A का एक अवयव है, तब हमें मिलेगा x belongs to B या फिर x belongs to A। तो यहाँ से इन दोनों का अगर हम क्रम चेंज कर दें तो हम लिख पाएँगे x belongs to A या फिर x belongs to B। अब इससे यह कंक्लूजन आएगा कि x belongs to A union B, यदि कोई अवयव या तो A में है या तो B में है तो जाहिर सी बात है कि वो A union B में भी शामिल होगा या A union B का एक अवयव होगा। तो इससे यह कंक्लूजन निकलता है कि हमने एक अवयव लिया था B union A में और वो हमें मिल रहा है A union B में। तो कंक्लूजन यह है कि B union A is a subset of A union B। ये दूसरा संबंध है या समीकरण है। तो समीकरण एक व दो से हम इस निष्कर्ष पर पहुँच सकते हैं कि A union B जो होगा ये B union A के बराबर होगा, और यही है क्रम विनिमय नियम या फिर कम्यूटेटिव लॉ। तीसरा नियम है साहचर्य नियम, एसोसिएटिव लॉ।
तो इसमें यह कि A union B का यूनियन अगर C से लिया जाए तो हमें A union और B union C का यूनियन यदि A से लिया जाए, ये इसके बराबर होगा। यह है साहचर्य नियम। तो इसके लिए भी यहाँ पर देखिए कि दो अलग अलग सेट हैं, इसे हमें इक्वल दिखाना है। तो हम क्या करेंगे, एक अवयव लेंगे जो कि इस सेट में शामिल है और उसे आगे हल करने पर हमें मिलेगा कि वो इस सेट में शामिल है। इससे हमें पहली स्थिति मिलेगी कि ये इसका सबसेट है। फिर दूसरी स्थिति में हम मान करके चलेंगे कि एक अवयव है जो कि ये जो सेट है इसका अवयव है, और उसे सरल करते हुए हम पाएँगे कि वह A union B union C का भी एक अवयव है। तो इस तरीके से इस निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि ए, ये जो राइट हैंड साइड में A union B union C है, ये सबसेट है लेफ्ट साइड में जो सेट है उसका, और एक और दो दोनों स्थिति से हम इन दोनों को इक्वल सिद्ध कर देंगे। तो चलिए, तो माना x जो है वो A union B का यूनियन C का एक अवयव है, तब हम लिख पाएँगे कि x belongs to A union B और उसका यूनियन C के साथ। तो यहाँ से ये लिख सकते हैं कि A belongs to A union B या फिर x belongs to C। थोड़ी देर पहले हमने देखा था कि x belongs to A union B हो तो x belongs to A या फिर x belongs to B होता है। तो उसी कंसेप्ट का यूज करके हम ये लिखा है, उसी कंसेप्ट को यूज करके हमने ये लिखा है। अब फिर यहाँ से हम लिख सकते हैं x belongs to A या फिर x belongs to B और ये ब्रैकेट में है, या x belongs to C। X belongs to A या x belongs to B या x belongs to C है। तो ये जो ब्रैकेट है इसे हम शिफ्ट कर देते हैं लास्ट के दो टर्म पे, तो हम लिख पाएँगे x belongs to A या x belongs to B या x belongs to C। Bracket को चेंज करने से या शिफ्ट करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इस वजह से हमने यहाँ पर जो ब्रैकेट था उसे इस तरफ शिफ्ट कर दिया है। तो यहाँ से हम इस कंक्लूजन पर पहुँच सकते हैं कि x belongs to A या फिर x belongs to B union C। X belongs to B या x belongs to C होगा तो उससे हमें मिलेगा x belongs to B union C।
अब देखिए ये एक सेट है और ये एक सेट है, तो इससे कंक्लूजन ये निकलेगा, तो इससे ये निष्कर्ष निकलेगा कि x belongs to A union B union C। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि एक अवयव हम यहाँ से लेकर के चले थे और हमें वो इस सेट पर मिला है। तो हम ये दिखा सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि A union B और union C is a subset of A union B union C। इसे हम पहली स्थिति लेकर के चलेंगे। अब पुनः हम यह मान करके चलेंगे कि x जो है ये अवयव है A union B union C का। जिस तरीके से हमने यहाँ पर सिद्ध किया था उसी अवधारणाओं का उपयोग करके हम यहाँ पर सिद्ध करेंगे। तो इससे हमें यह कंक्लूजन निकलेगा कि x belongs to A या फिर x belongs to B या x belongs to C। अब ये जो ब्रैकेट है उसे हम फ़र्स्ट टू टर्म में शिफ्ट कर देते हैं, तो हमें मिलेगा x belongs to A या x belongs to B और यहाँ पर अब लिखेंगे या x belongs to C। यह जब स्थिति होती है तब x जो है वो A union B में शामिल होता है। अब लिखेंगे या x belongs to C। अब ये एक सेट है और ये एक सेट है और बीच में या लगा हुआ है, तो इससे कंक्लूजन ये आएगा कि x जो है वो A union B union C का एक अवयव है। तो देखिए हम यहाँ पर एक अवयव लेकर के चले थे और हमें वह अवयव यहाँ पर मिला है, तो इससे यह सिद्ध होता है कि ये जो है वो इसका सबसेट है। तो हम लिखेंगे A union B union C is a subset of A union B और इसका यूनियन सी के साथ। ये दूसरा समीकरण, पहले समीकरण और दूसरे समीकरण से हम लिख सकते हैं एक व दो से A union B union C equal to A union B union C, और यही है साहचर्य नियम। अगला नियम है तत्समक नियम, आइडेंटिटी लॉ। तत्समक जो है ये तत् और समक शब्द से मिलकर बना हुआ है। तत् मतलब उसी के समान और समक मतलब करने वाला, तो उसी के समान करने वाला जो नियम है वह तत्समक नियम है। इसका पहला नियम यह कहता है कि A union phi equal to A, और इसका जो दूसरा नियम है यह कहता है कि A union universal set equal to universal set. तो चलिए पहले के लिए हम लेकर के चलते हैं उपपत्ति। तो इसके लिए हम मान करके चलेंगे कि माना x A union phi का एक अवयव है, तब इससे हम यह लिख सकते हैं कि x belongs to A union phi। अब इससे यह कंक्लूजन निकलेगा कि x या तो A में बिलोंग करता है या तो x जो है वो फाई में बिलोंग करता है या फिर एम्प्टी सेट का एक एलिमेंट है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि x belongs to A होगा, क्योंकि फाई जो होता है वो यूनिवर्सल सबसेट होता है या यूनिवर्सल एलिमेंट होता है जो कि हर एक समुच्चय पर उपलब्ध होता है। या फिर रिक्त समुच्चय की परिभाषा से हम ये लिख सकते हैं कि x belongs to A, और इससे यह कंक्लूजन निकलता है कि A union phi जो है यह सबसेट है A का, यह पहली स्थिति। लेकिन यह देखिए कि ये जो A है ये A union phi का सबसेट होगा ही होगा। A is a subset of A union phi. दो अलग अलग अवयवों का यूनियन में A तो शामिल होगा क्योंकि A इसमें ऑलरेडी शामिल है, तो उसमें किसी और अवयव को ले जा करके सम्मिलित कर दीजिए या संग बना लीजिए तो उसमें A के सारे अवयव तो उपलब्ध होंगे ही होंगे। तो इसे दूसरा समीकरण दे देते हैं। तो समीकरण एक व दो से हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि A union phi equal to A, और यही तत्समक नियम है। देखिए A में हमने यूनियन किया है फाई का, तो हमें वही सेट मिला है। तत्समक अपने नाम के अनुरूप यहाँ पर वो ऑपरेशन हो रहा है, A union phi equal to A। अब इसमें दूसरा जो है वह यह कि हमें सिद्ध करना है कि A union universal set equal to universal set. तो A union जो यूनिवर्सल सेट है वह ऑब्वियस सी बात है कि यूनिवर्सल सेट का सबसेट होगा। परिभाषा से हम यह लिख सकते हैं यूनिवर्सल सेट तभी यूनिवर्सल सेट है जब वह सभी समुच्चयों को अपने में अंतर्विष्ट करता है। अब हम लिख सकते हैं पुनः, चूंकि यूनिवर्सल सेट प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय होता है, चूंकि यूनिवर्सल सेट प्रत्येक समुच्चय का उपसमुच्चय है, अतः हम लिख सकते हैं कि यू या यूनिवर्सल सेट जो है ये सबसेट होगा ए यूनियन यूनिवर्सल सेट का। ये पहली, पहला समीकरण और ये दूसरा समीकरण। तो एक व दो से हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि ए यूनियन यूनिवर्सल सेट जो होगा वो यूनिवर्सल सेट के बराबर होगा, और यही है तत्समक नियम का दूसरा नियम, A union U equal to U. तो इसमें पहला प्रश्न है, यदि capital X equal to one three और फाइव तथा capital Y equal to seven eight nine हो तो एक्स यूनियन वाई ज्ञात कीजिए।
देखिए, अगर इसे हम एक वेन डायग्राम बनाएं, मान लेते हैं कि ये एक यूनिवर्सल सेट है यू, इसमें दो समुच्चय हैं एक्स वन थ्री फाइव और वाई सेवन एट नाइन, दोनों में अलग-अलग अवयव हैं। ये मान लेते हैं ये एक्स और ये मान लेते हैं वाई, एक तीन पाँच और सात आठ नौ। तो इन दोनों को मिला देने पर एक्स यूनियन वाई हमें ज्ञात करना है। तो पहली बात ये कि दिया गया है x बराबर वन थ्री फाइव और y बराबर सेवन एट और नाइन। तो x यूनियन y में वे सारे अवयव आ जाएंगे जो a में है। A और b दोनों के अवयव को आप एक साथ लिख दीजिए, one three five seven eight nine. बस इस बात का ध्यान रखिए कि समुच्चय में अवयवों की पुनरावृत्ति नहीं होती है। तो इस तरीके से यहाँ पर कोई भी अवयवों की पुनरावृत्ति नहीं हुई है। तो जो अभिष्ट उत्तर हमें चाहिए x यूनियन y, वो यही है, x union y equal to one three five seven eight nine, ये इसके अवयव हैं। इसमें एक दूसरा प्रश्न है, यदि a equal to one two three four है और b equal to three four five six है तो a यूनियन b क्या होगा? तो अगर इसके लिए भी आप वेन डायग्राम बनाना चाहें तो बना सकते हैं। ये यूनिवर्सल सेट है, वन टू थ्री फोर ये सेट ए में है, थ्री फोर थ्री फोर ये दोनों समुच्चयों पर है। तो मान लेते हैं कि ये सेट ए है और ये सेट बी है। तो तीन और चार ये दोनों समुच्चयों में है, तो इस वजह से ये दोनों के बीच उभयनिष्ठ भाग है, वहाँ पर ये होगा वन और टू, वन और टू को इस सेट में आप कहीं पर भी लिख लीजिए इस स्थान को छोड़कर। इसी तरीके से बी में तीन और चार ये दो अवयव हम लिख चुके हैं, पाँच और छः दो अवयव आपको और लिखने हैं। तो इस तरीके से हम इसका हल लिखेंगे। दिया गया है a equal to one two three four और b equal to three four five और सिक्स। तो a यूनियन b जो होगा, सारे अवयवों को एक साथ लिखिए, one two three four, one two three four. अब थ्री फोर हम यहाँ पर पहले से आ चुका है जो कि इसमें भी है, तो इसे एक बार फिर से लिखने की ज़रूरत नहीं है। आगे जो दो अवयव हैं पाँच और छः, इसे लिख दीजिए। तो इस प्रश्न के लिए ए यूनियन बी होगा one two three four five six.